हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Padho India पर। आज हम इस वीडियो में करेंगे कक्षा चार की सप्ताह तेईस की हिंदी की कार्यपत्रक और इसमें हम करेंगे पाठ दान का हिसाब के प्रश्नोत्तर। चलिए शुरू करते हैं इस कार्यपत्रक को हल करना। प्रश्न एक देखिए, निम्नलिखित शब्दों को उनके अर्थ वाले शब्द से मिलान कीजिए। बच्चों, यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं और यहाँ पर उनके अर्थ दिए गए हैं। आपको इन शब्दों को इनके सही अर्थ से मिलाना है। जैसे ये देखिए, मुक्त। मुक्त का मतलब होता है आज़ाद। लोभी का मतलब होता है लालची। हुक्म का मतलब होता है आदेश। गुहार का मतलब होता है मदद के लिए पुकारना। और लकदक का मतलब होता है बहुत अधिक सजा हुआ यानी सजीला और रंगीला। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न दो की ओर देखिए। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। राज्य में लोग भूखे क्यों मरने लगे? बच्चों, राज्य में अकाल पड़ गया था, इसलिए लोग भूख प्यास से मरने लगे। बच्चों, अकाल एक ऐसी स्थिति होती है जब अनाज मारा जाता है और खेतों की फसल ना होने के कारण लोगों को भूखा रहना पड़ता है और तब इसीलिए भूख प्यास से मरने लगते हैं। देखिए, लोग राजा के पास क्यों पहुँचे? लोग राजा के पास सहायता के लिए पहुँचे। फिर अगला प्रश्न देखिए, राजा लोगों पर गुस्सा क्यों हो गया? उत्तर है कि एक आदमी ने राजा से यह कहा कि आप महल में अपने वस्त्रों पर और अपने मनोरंजन पर हजारों रुपए खर्च करते हो, अगर थोड़े रुपए हम पर खर्च कर दोगे तो हमारी सहायता हो जाएगी। राजा इस बात से लोगों पर गुस्सा हो गया। प्रश्न चार देखिए, सन्यासी ने राजा को किसकी उपाधि दी? उत्तर है, सन्यासी ने राजा को दाता कर्ण महाराज की उपाधि दी। पाँच, सन्यासी ने राजा से क्या मांगा? उत्तर है, सन्यासी ने राजा से हर दिन दुगनी होने वाली भिक्षा बीस दिन तक मांगी। यानी कि जो भिक्षा उसको आज मिलेगी, जितने रुपए उसको आज मिलेंगे, कल उसको उससे दुगने रुपए दिए जाएं, फिर अगले दिन उसको फिर उसी से दुगने रुपए दिए जाएं। प्रश्न छः देखिए, राजा सन्यासी के आगे क्यों गिड़गिड़ाया? उत्तर है, सन्यासी को भिक्षा में दी जाने वाली बहुत बड़ी राशि को कम करवाने के लिए राजा सन्यासी के आगे गिड़गिड़ाया। प्रश्न तीन देखिए, कभी-कभी कुछ इलाकों में बारिश बिल्कुल भी नहीं होती, नदी नाले तालाब सब सूख जाते हैं, फसलों के लिए पानी नहीं मिलता, पशु पक्षी जानवर भूख के मरने लगते हैं। ऐसे समय पर वहां रहने वाले लोगों को मदद की ज़रूरत होती है। आप भी लोगों की मदद कर सकते हैं। सोच कर बताओ, आप अकाल से पीड़ित लोगों की मदद कैसे करेंगे? हम अकाल से पीड़ित लोगों की मदद करेंगे उनको भोजन, पानी और ज़रूरी सामान देकर। हम ऐसे लोगों की मदद भोजन, पानी, ज़रूरी सामान, दवाइयाँ आदि देकर कर सकते हैं।
प्रश्न चार में देखिए, दान का हिसाब कहानी में सन्यासी को दिए गए दान का हिसाब लगाया गया। आओ हम भी हिसाब लगाना सीखें। आपको एक खेल खेलना है अपने भाई बहन या परिवार के किसी सदस्य के साथ। एक को दुकानदार बनना है और दूसरे को ग्राहक, और फिर शुरू होता है हिसाब लगाने का सिलसिला। तो आपको एक ऐसा वीडियो बनाकर अपने अध्यापक और अध्यापिका को भेजना है जिसमें आपने हिसाब लगाया हो। बच्चों, यहाँ पर हमारी ये कार्यपत्रक समाप्त होती है। अन्य विषयों की कार्यपत्रक के उत्तर के लिए आप हमारे चैनल Padho India को सब्सक्राइब ज़रूर करें।